Hello everyone, welcome back to my channel. So आज हम बात करेंगे अबाउट lever system. सो पहले lever होता क्या है? तो lever एक रिजिड सेगमेंट होता है, एक रिजिड बार होता है जो कि रोटेट करता है around a fixed axis called fulcrum. ठीक है, तो example जैसे आप सीसॉ, जैसे बचपन में पार्क गए होगे आप कभी, तो आपने देखा होगा कि एक सीसॉ होता था, उस पर एक, अ, बच्चा जो था वो एक तरफ बैठता था, दूसरा बच्चा अपोजिट साइड में, बीच में से तो फिक्स होता था और वो ऊपर नीचे होता था। So that is a typical example of lever. ठीक है, तो जो बीच का फिक्स्ड पॉइंट था ना वो होता है फलक्रम, और उसके अराउंड पे वो जो लंबा सा सेगमेंट था जिसके ऊपर हम बैठते थे, that is the lever, that is the bar. ठीक है, so a lever system exist whenever two forces are applied to a lever in a way that produce opposing torque. तो आपने देखा होगा कि जब सीसॉ पे हम बैठते थे तो एक बच्चा ऊपर जाता था, एक बच्चा नीचे आ जाता था। ठीक है, तो फिर दूसरा ऊपर जाएगा तो पहले वाला नीचे आ जाता था फिर से। तो ये दो अपोजिंग फोर्स हैं, मतलब कि दोनों एक साथ ऊपर नहीं जाते थे, उसके अंदर एक ऊपर जा रहा है तो एक नीचे आएगा। तो ये एक टिपिकल कैरेक्टरिस्टिक है ऑफ द lever system. ऐसा आप देख सकते हो यहाँ पे। तो ब्लू कलर में आपको एक रिजिड बार दिख रहा है, ठीक है, बीच में रेड कलर से इज द फलक्रम जो कि फिक्स्ड पॉइंट है, वो मूव नहीं होता। एक तरफ से आपको लोड दिख रहा है, एक तरफ से आपको फोर्स दिख रही है। फलक्रम क्या होता है? फिक्स्ड पॉइंट होता है जिसके अराउंड मूवमेंट होती है। ठीक है, एफर्ट या फोर्स क्या होता है? It is the force that is producing the resultant torque, and weight और resistance, it is the opposite force that is creating an opposite torque. तो जो हमने दो फोर्स की बात करी है कि जो टॉर्क बनाने में या फिर मूवमेंट बनाने में हेल्प करती हैं वो कौन-कौन सी हैं? एक होती है एफर्ट, एक होती है वेट। तो आप ये देख सकते हो। अब एफर्ट आर्म, अब देखो एफर्ट आर्म क्या होता है बच्चों, जैसे बीच में ये फलक्रम है, ठीक है, एक तरफ आपका एफर्ट है, एक तरफ आपका लोड है, ठीक है। तो फलक्रम से लेके एफर्ट तक जितना डिस्टेंस होगा उसे कहते हैं एफर्ट आर्म, ठीक है। और दूसरी तरफ जो लोड है या रेजिस्टेंस जिसे हम कह देते हैं, तो फलक्रम से लेके रेजिस्टेंस तक का जितना डिस्टेंस है उसे कहते हैं हम रेजिस्टेंस आर्म या वेट आर्म, ठीक है बच्चों। तो एफर्ट आर्म क्या हुआ? Distance from the fulcrum to the effort, and resistance में it is the distance from the fulcrum to the weight. तो इस इमेज से आपको क्लियर हो जाएगी ये सारी चीज़। देन इन ह्यूमन बॉडी, अच्छा ये तो हो गया बाहर के सारे एग्जाम्पल्स की, हाँ ये सब ये सब होता है, पर बॉडी में lever कहाँ देखने को मिलेगा हमें, ठीक है। तो lever क्या हुआ? बोन, क्योंकि बोन जो है हमारी वो एक रिजिड बार की तरह काम कर रही है, ठीक है बच्चों। फलक्रम क्या हो गया? फिक्स्ड पॉइंट है। फिक्स्ड पॉइंट क्या होगा हमारी बॉडी में? जॉइंट, नॉर्मल सिनेरियो में, ठीक है। एफर्ट क्या हुआ? फोर्स ऑफ मसल कॉन्ट्रैक्शन। जब आप अपना हाथ ऊपर उठा रहे हो तो शोल्डर के फ्लेक्सर्स काम कर रहे हैं, तो एफर्ट कहाँ से आ रहा है? शोल्डर फ्लेक्सर से। तो वो जो भी आप मूवमेंट कर रहे हो उसमें जिस मसल की कॉन्ट्रैक्शन हो रही है, जो वो मूवमेंट कराता है, that is the एफर्ट, वेट क्या होता है? जैसे फॉर example मैंने अपने हाथ में एक बॉटल उठाई, ठीक है, और मैंने अपने एल्बो को फ्लेक्स किया, तो मेरा फोर्स कहाँ से आया, एफर्ट कहाँ से आया? एल्बो फ्लेक्सर से, ठीक है। बट मेरे हाथ में वेट किसका था? बॉटल का। तो मैंने क्या उठाया, मेरा वेट क्या हुआ? फोर आर्म प्लस बॉटल, ठीक है। अगर मेरे हाथ में बॉटल नहीं होती तो वेट क्या होता? तो वेट होता मेरी फोर आर्म बोन्स, मेरा हैंड, रिस्ट, ठीक है, ये सारी चीज़ें, क्योंकि यही तो वेट है। मेरे जो एल्बो, एल्बो के फ्लेक्सर्स हैं वो किसे उठा रहे हैं? इन्हें उठा रहे हैं। तो ये बॉडी की बात हुई। इस example में भी आप देख सकते हो, ठीक है। अब क्लास या ऑर्डर ऑफ lever. अब बच्चों बॉडी के अंदर हमने lever को तीन क्लासेस में डिवाइड किया, first class, second class and third class, ठीक है। अब ये हमने किस बेसिस पे डिसाइड किया है कि ये फर्स्ट सेकंड थर्ड है? On the basis of fulcrum, weight और एफर्ट की पोजीशनिंग क्या है। अभी आपको ये चीज़ क्लियर हो जाएगी। सबसे पहले हम बात करते हैं फ़र्स्ट क्लास lever की। तो फ़र्स्ट क्लास lever बच्चों हमारी बॉडी में वो होती हैं जहाँ पे जो फलक्रम है वो हमेशा एफर्ट और वेट के बीच में होता है, ठीक है। फॉर example दिस इमेज, तो यहाँ पे फलक्रम जो है वो हमारा बीच में है और दोनों फोर्स अपोजिट साइड में काम कर रही हैं, ठीक है। तो अब इसके अंदर तीन पॉसिबिलिटीज़ हो सकती हैं फर्स्ट क्लास में, ठीक है। या तो एफर्ट आर्म और वेट आर्म इक्वल हो, ठीक है। अगर फलक्रम बीचों बीच है तो दोनों आर्म बराबर होंगी। अगर फलक्रम मान लो एक तरफ को ज़्यादा है तो दूसरी वाली आर्म बड़ी हो गई और जो जिसके पास है उस वो आर्म छोटी हो गई, तो the effort arm is greater than weight arm या फिर effort arm smaller than weight arm, ये चीज़ें हो सकती हैं। अच्छा, अब ये जो फर्स्ट क्लास ऑर्डर है इसका फीचर क्या है? इसका फीचर है टू प्रोवाइड स्टेबिलिटी, ठीक है, to achieve a state of equilibrium because fulcrum is in between. तो हमने अभी बात करी कि इसमें तीन पॉसिबिलिटीज़ हो सकती हैं, ठीक है। आज आप देख सकते हो फलक्रम इसमें है बीच में, ठीक है, बट वो लोड की तरफ शिफ्ट हो गया, वेट की तरफ शिफ्ट हो गया, तो जो हमारा एफर्ट आर्म था उसका डिस्टेंस ज़्यादा हो गया और जो वेट आर्म है उसका डिस्टेंस कम हो गया। तो एग्जाम्पल्स क्या है फ़र्स्ट क्लास lever के? Nodding movement of head, tilting movement of pelvis and extension of elbow against gravity. अब नॉडिंग मूवमेंट ऑफ हेड में क्या है बच्चों? lever क्या हुआ? स्कल बोन, ठीक है। फलक्रम क्या हुआ? atlanto-occipital जॉइंट, क्योंकि ये मूवमेंट उसी जॉइंट पे होती है। एफर्ट कहाँ से आया? From the posterior neck muscles, और वेट क्या हुआ? एंटीरियरली ऑन द फेस। इसमें तुम देख सकते हो इमेज के अंदर, ठीक है। फलक्रम इन्होंने ट्रायंगुलर में शो कर रखा है, जो हमारा रेजिस्टेंस या वेट है वो इन्होंने सर्कल में शो कर रखा है इन द डायग्राम, ठीक है। और एरो से इन्होंने फोर्स शो कर रखी है, एफर्ट शो कर रखा है। दूसरा है tilting movement of the pelvis, तो इसमें lever हुआ पेल्विस सेम, ठीक है। फलक्रम हुआ हिप जॉइंट, एफर्ट आया हिप एक्सटेंसर से और वेट आया एंटीरियरली।
Now extension of elbow against gravity. तो इसमें lever क्या हुआ, ह्यूमरस, फलक्रम हुआ एल्बो जॉइंट, क्योंकि एल्बो पे मूवमेंट हो रही है, क्योंकि हम एल्बो एक्सटेंशन कर रहे हैं तो कॉन्ट्रैक्ट कौन होगा, एल्बो एक्सटेंसर्स एफर्ट हुए हमारे, वेट हुआ फोर आर्म और हैंड। अब देखो जैसे इस पोजीशनिंग में हम अपना एक्सटेंशन करें एल्बो का, तो this is an example of first class lever. अब आते हैं बच्चों सेकंड क्लास ऑर्डर पे। तो the weight is between the fulcrum and effort. तो इसमें क्या होता है कि जो हमारा वेट है अब वो आ गया बीच में और फलक्रम और एफर्ट हो गए दोनों साइड में। तो the effort arm is always greater than the weight arm, क्योंकि अब फलक्रम तो साइड में हो गया ना, बीच में नहीं है fulcrum. And this is the lever of power. तो इस lever का क्या खासियत है, it is the lever of power. जैसे इसमें आप देख रहे हो फलक्रम चला गया साइड में, लोड या वेट आ गया बीच में और एफर्ट हो गया एक तरफ, ठीक है। तो इसमें बट ऑब्वियस सी बात है, और डिस्टेंस हम हमेशा फलक्रम से लेते हैं तो एफर्ट आर्म बड़ा होगा हमेशा इन सेकेंड क्लास ऑर्डर। इसके दो example हैं, toe standing and elbow flexion. Toe standing में lever क्या हुआ, फुट, फलक्रम हुआ is the MTP joint. Effort कहाँ से आएगा टो स्टैंडिंग में, काफ मसल से, and weight is of the body. इस इमेज में आप देख सकते हो अच्छे से। Then is the elbow flexion. तो एल्बो का हमें फ्लेक्शन कराना है, ठीक है। एफर्ट कहाँ से आएगा, in the mid prone position में, तो एफर्ट कहाँ से आएगा, from the brachioradialis muscle. Weight क्या होगा, फोर आर्म बोन्स का। अब आती है 3rd class lever. तो इसमें क्या बचा कि जो एफर्ट है अब वो फलक्रम और वेट के बीच में आ गया, तो इसमें क्या होगा, जो वेट आर्म है वो हमेशा बड़ा होगा एफर्ट आर्म से, and it is the lever of velocity. ठीक है बच्चों, इस डायग्राम से क्लियर हो गया होगा आपको। तो इसके अंदर दो example हैं, नी फ्लेक्शन का एंड एल्बो फ्लेक्शन का। तो नी फ्लेक्शन में नी जॉइंट हुआ फलक्रम, एफर्ट कहाँ से आया, क्योंकि नी फ्लेक्शन कौन कराता है, हैमस्ट्रिंग मसल, तो वो हुए हमारे एफर्ट, और वेट कहाँ से आया, फुट का। This is the image of it. अब आता है elbow flexion by the brachialis muscle. तो फोरआर्म, अ, क्या हुआ, lever, fulcrum is again the elbow joint, effort हुआ elbow flexors, and weight is the object held in hand. For example this. अब इसमें आप देखो फलक्रम हो गया हमारा एल्बो जॉइंट, ठीक है। जो अच्छा बच्चों, इसमें तुम्हें ये कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए कि जो एफर्ट है वो बीच में कैसे है, क्योंकि मसल तो ऊपर लगी हुई है, बट इसमें हम मसल का इंसर्शन देख रहे हैं, ठीक है। मसल का इंसर्शन कहाँ हो रहा है, नीचे, एल्बो जॉइंट के नीचे, ब्रेकियालिस मसल का, बाई, अ, सॉरी एल्बो फ्लेक्सर्स का, ठीक है। तो जो एफर्ट है वो नीचे हो गया, हम इस पे इंसर्शन की बात करते हैं, हम मसल बेली की बात नहीं करते इसमें।
ठीक है। तो जहाँ पे इंसर्शन हो रहा है, एफर्ट कहाँ से आएगा? मसल कॉन्ट्रैक्शन से। बट एफर्ट को अगर हमें एक जगह मार्क करना होगा तो मसल तो इतनी बड़ी है, तो we choose the point of insertion of muscle. तो फलक्रम जो है वो पहले आ गया एल्बो जॉइंट पे, और जो एफर्ट है वो कहाँ पे आ रहा है? इंसर्शन कहाँ हो रहा है मसल का? फोर आर्म बोन्स पे, ठीक है, एल्बो जॉइंट के बाद हो रहा है, तो इसलिए एफर्ट बीच में आ गया यहाँ पे, तो इसलिए इसमें कंफ्यूजन मत करना। अब अगर हम कंपैरिजन करें, फर्स्ट क्लास में फलक्रम था बीच में, दूसरे में वेट था, तीसरे में एफर्ट था। फर्स्ट क्लास में तीन पॉसिबिलिटीज़ हो सकती हैं, सेकंड क्लास में हमेशा वेट आर्म छोटी होगी, थर्ड क्लास में हमेशा वेट आर्म बड़ी होगी। अकरेंस बॉडी के अंदर फ़र्स्ट क्लास लीवर कम होते हैं, सेकंड उससे थोड़े ज़्यादा होते हैं, थर्ड तो बहुत ज़्यादा अबंडेंस में होते हैं। इट प्रोवाइड्स स्टेबिलिटी, सेकंड वाली पावर देती है एंड थर्ड वाली वेलोसिटी देती है। moment arm जो है that is present, sorry, mechanical advantage, it is present in first and second class lever, but it is never present in third class lever. अब ये mechanical advantage होता क्या है? तो it is the measure of the mechanical efficiency of the lever. So it is the ratio. अब अच्छा, हमने स्टार्टिंग में किसकी बात करी थी? एफर्ट आर्म और वेट आर्म की, है ना। तो जब हम रेशो निकालते हैं एफर्ट आर्म का टू दी वेट आर्म, तो वो जो रेशो आता है ना, दैट इज mechanical advantage, कि कितना अच्छा पुली, सॉरी जो लीवर है वो काम करती है। तो देयर कैन बी थ्री पॉसिबिलिटीज़, ठीक है। अगर हम ओवरऑल क्लासेस की बात करें, सिर्फ फर्स्ट क्लास ऑर्डर की नहीं, तीनों क्लासेस में, तीनों क्लासेस ऑफ लीवर के अंदर या तो वेट आर्म एफर्ट आर्म बराबर होंगे, या वेट आर्म बड़ा होगा, या एफर्ट आर्म बड़ा होगा, ठीक है। तो जब वेट आर्म एफर्ट आर्म के बराबर होगा, जो कि फ़र्स्ट क्लास लीवर में हमें देखने को मिल सकता है जब फलक्रम बिल्कुल सेंटर में हो, तो, तो no advantage is gained. An effort of a magnitude equal to that of the weight will be required to lift it. जितना भारी आपको वज़न उठाना है उतना ही भारी आपको एफर्ट लगाना पड़ेगा, क्योंकि बराबर है। तो ये फ़र्स्ट क्लास लीवर में दिखता है जब फलक्रम बिल्कुल बीचों बीच होता है। When the weight arm is greater than the effort arm, तो the mechanical advantage will be lesser than 1, ठीक है। It is mechanically inefficient और has disadvantage because the magnitude of the effort force must always be greater than the magnitude of the resistance force in order for the torque of the effort to exceed the torque of the resistance force. अब बच्चों ये हमें कहाँ देखने को मिलेगा? थर्ड क्लास लीवर के अंदर, ठीक है, उसमें एफर्ट बीच में है हमारा, या फिर फ़र्स्ट क्लास लीवर में जब फलक्रम जो है वो मोर हो टूवर्ड्स द एफर्ट, ठीक है। तो इस ये वाला जो क्लास होता है ना, ये mechanical disadvantage में चला जाता है, क्योंकि अगर मान लो आपके हाथ में चार किलो की चीज़ है तो उसको उठाने के लिए आपको अगर चार किलो का वज़न चाहिए था तो अब आपको उसको उठाने के लिए दस किलो का वज़न चाहिए, मतलब जितना वेट है उससे ज़्यादा आपको एफर्ट लगाना पड़ रहा है उठाने के लिए। तो this lever has a mechanical disadvantage. अब तीसरी कंडीशन क्या आई कि जब वेट आर्म छोटा है एफर्ट आर्म से, या फिर एफर्ट आर्म बड़ा है। अब एफर्ट आर्म देखो बड़ा है, ऐसे याद रखो, एफर्ट आर्म बड़ा है तो हम एफर्ट कम लगाएँगे तो भी हमारा काम हो जाएगा, ठीक है। अगर मुझे दस किलो वज़न उठाना है और मेरे पास एफर्ट है चालीस किलो का, तो आसानी से उठ जाएगा वो वज़न। सेम यहाँ पे होता है, तो it is a lever of mechanical advantage. इसका mechanical advantage will be greater than one. ये हमें किसमें देखने को मिलता है? Second class order lever में, ठीक है, या फिर फ़र्स्ट क्लास lever में जब फलक्रम टुवर्ड्स द वेट ज़्यादा होता है, लोड ज़्यादा होता है। बट अबंडेंस में क्या है हमारे 3rd class lever body के अंदर। तो देखो फ़र्स्ट क्लास lever के अंदर तीनों पॉसिबिलिटीज़ हो सकती हैं कि फलक्रम बीच में है, ठीक है। '2nd class lever के अंदर weight arm will always be less than the effort arm. 3rd class lever में weight arm will always be greater than the effort arm. अब फ़र्स्ट क्लास lever में mechanical advantage can be equal, greater और less than one. It is often true that the moment arm of the muscle will be shorter than the moment arm of the external force. Second class lever में magnitude of the effort force can be less than the magnitude of the resistance. Third class lever which is the mechanical disadvantage class, इसका magnitude of the effort force must be greater, जो हम एफर्ट लगा रहे हैं must be greater than the weight of the effort to produce greater torque, ठीक है। अब lever system इन physiotherapy, अब ये सब जान के हमें पता क्या चलना है, मतलब व्हाट इज़ द यूज़, ठीक है, क्लिनिकल एप्लीकेशन क्या है इन physiotherapy. तो lever system in human body is a means by which body achieves movement and resilience. It forms the basis of method of progression of strengthening exercise. कैसे, ये देखो, lever system in strengthening of muscle. So as strength increases, the resistance weight should be increased for further strengthening, overload principle. आप बच्चों अगर आपने रेजिस्टेंस ट्रेनिंग पढ़ी होगी तो उसका बहुत बेसिक प्रिंसिपल है ओवरलोड प्रिंसिपल, ठीक है, कि अगर मान लो मैंने अगर एक किलो का वेट उठाना शुरू कर दिया और मुझे अपनी स्ट्रेंथ बढ़ानी है तो मुझे उस वेट को इंक्रीज़ करना पड़ेगा, ठीक है। तो एफर्ट क्या होता है हमारा, इंसर्शन ऑफ द मसल, जो कि फिक्स होता है और हम उसे चेंज नहीं कर सकते बॉडी के अंदर। फलक्रम जो होता है वो हम जॉइंट को मानते हैं इन द बॉडी, उसको भी हम चेंज नहीं कर सकते, पर वेट जो होता है उसे हम चेंज कर सकते हैं, ठीक है। तो resistance can be increased in two ways, या तो हम जो वेट, जैसे हम एक किलो अगर मसल ओवरकम कर सकती है वेट, तो हम उसको डेढ़ किलो या दो किलो दे दें, हमने वेट इंक्रीज़ कर दिया। या फिर increase the length of the weight arm, जो हमने lever में अभी पढ़ा, वेट आर्म हम पढ़ रहे थे फलक्रम से डिस्टेंस, तो हम उसको इंक्रीज़ कर दें।
अच्छा, जो वेट आर्म इंक्रीज करते हैं इसको हम एक और टर्म से जानते हैं which is also called increasing the leverage, ठीक है। example देखो, अब एबडक्शन, अब खुद भी करके देख लो आप ये abduction of shoulder with elbow flexed, ठीक है। जब आप ऐसे करोगे तो आपकी जो leverage है ना, यानी कि जो वेट आर्म है वो रिड्यूस हो जाएगा, तो ये मूवमेंट इजीली परफॉर्म हो जाएगी और ये हम वीक मसल्स भी को भी करा सकते हैं, वो ओवरकम कर लेंगी। बट अगर मैं एबडक्शन करूँ विद दी एल्बो एक्सटेंडेड तो इसमें leverage बढ़ गई, वेट आर्म मेरा बढ़ गया, ठीक है, तो ये डिफ़िकल्ट हो जाती है। तो जब इनिशियल स्टेजेस में हम पेशेंट को एक्सरसाइज कराते हैं विदाउट एनी वेट, तो हम उसका leverage कम रखते हैं, ग्रेजुअली हम उसका leverage यानी कि वेट आर्म बढ़ा देते हैं। एक और example देखो, नी फ्लेक्शन करो with resistance at upper tibia. अब मैं नी फ्लेक्शन करा रही हूँ और मैं टिबिया का जो ऊपर वाला पार्ट है वहाँ पे रेजिस्टेंस दे रही हूँ, ठीक है, तो पेशेंट का जो ये मूवमेंट है ये आसान हो जाएगा एज़ कंपेयर टू अगर मैं रेजिस्टेंस दे रही हूँ उसे एंकल के ऊपर नी फ्लेक्शन के साथ, तो दिस इज़ मोर डिफिकल्ट। क्यों? क्योंकि leverage बढ़ गया, वेट आर्म बढ़ गया, ठीक है। तो इस स्लाइड में, इस प्रेजेंटेशन में मैंने lever पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर करने की कोशिश करी है। If you have any doubt आप मुझसे कमेंट में पूछ सकते हो, I will answer to the best of my knowledge, ठीक है। थैंक यू बच्चों।